हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद है दोस्तों आप सब बहुत अच्छे से होंगे। दोस्तों आपके ग्रेजुएशन के सेमेस्टर के एग्जाम शुरू होने वाले हैं और अब मुझे पता है कि सारे बच्चे इसी सीरीज से पढ़ाई करते हैं। तो चलो हम एक नई सीरीज शुरू करते हैं और हम क्या करेंगे ना, आपके सीरीज को अपने आसान से शब्दों में एक्सप्लेन करने की कोशिश करेंगे। मतलब हम दोनों साथ मिलके, ऐसा लगेगा कि हम साथ मिलके डिस्कस करके उस सीरीज को पढ़ रहे हैं, क्योंकि किताब पढ़ने से ज़्यादा बेहतर है कि डिस्कस करके खुद से पढ़ लिया जाए, समझ लिया जाए, क्योंकि लिखना तो अपने शब्दों में ही है। तो हम एक नई सीरीज शुरू करते हैं और हम इसमें क्या करेंगे, एक साथ में मिलकर पढ़ाई करेंगे। तो आज इस वीडियो में हम देखेंगे होम साइंस की B A first year first semester के होम साइंस की गृह विज्ञान के सीरीज के पार्ट ए के क्वेश्चंस को देखेंगे, जहां तक हो पाएगा। टोटल साठ क्वेश्चन है, तो आज जहां तक हो पाएगा उसको हम यहाँ पे ख़त्म करने वाले हैं। आप हमें कमेंट में बताइए कि आप अगला कौन सा सीरीज साथ मिलकर पढ़ना चाहते हैं। उस कमेंट में उस सीरीज़ का नाम बताइए, सब्जेक्ट्स का नाम बताइए, हम फिर से उसी सीरीज़ को डिस्कस करेंगे। तो फिलहाल इस वीडियो में आइए हम और आप मिलकर साथ में पढ़ाई करते हैं और डिस्कस करते हैं अवध विश्वविद्यालय B A first year home science के पेपर को। तो चलिए, बहुत बहुत स्वागत है आपका। तो ओके दोस्तों, शुरू करते हैं आपके इस सब्जेक्ट्स को और आप देख सकते हैं कि आपके अवध विश्वविद्यालय का यह सीरीज है अवध सीरीज, ठीक है। और इसमें B.A. फर्स्ट सेमेस्टर बिल्कुल नई प्रकाशन का है, जिसमें हम आज देखेंगे गृह विज्ञान, गृह विज्ञान, होम साइंस, पोषण एवं मानव विकास के मूल तत्व। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं और आज हम डिस्कस करने वाले हैं सेक्शन ए के सभी प्रश्न को, जहां तक हो पाए संभवतः उन सारे प्रश्नों को हम देखेंगे और अपने शब्दों में समझने की कोशिश करेंगे। तो आपका पहला प्रश्न यहाँ से शुरू होता है और आपका पहला प्रश्न क्या है? पहला प्रश्न है बच्चों आपका कि कोशिका का अर्थ एवं परिभाषा बताइए। दो प्रश्न है, एक आपको कोशिका का अर्थ बताना है, दूसरा कोशिका की परिभाषा बतानी है। तो अगर हम कोशिका की अर्थ की बात करें, जैसे ये पूरा घर मकान बना है, मकान दीवालों से बनता है और दीवार ईंट से बनती है। तो जिस प्रकार एक ईंट इंपॉर्टेंट है, ईंट एक छोटी इकाई है एक मकान बनाने के लिए, उसी प्रकार से जो कोशिका होती है, जो सेल्स होते हैं, वो हमारी बॉडी की बॉडी की एक इकाई होती है, जिसकी संरचना से क्या होता है, पूरी बॉडी का, पूरे शरीर का निर्माण होता है। अब आइए ज़रा देखते हैं कि किताब में क्या लिखा है। किताब में लिखा है कि प्रत्येक जीवधारियों की शरीर में अनेक छोटी-छोटी संरचनाओं से मिलकर बने होते हैं। प्रत्येक जीवधारी शरीर अनेक छोटी-छोटी संरचनाओं से मिलकर बने होते हैं, जिन्हें हम सेल कहते हैं, यानी कोशिका कहते हैं। अब आगे लिखा है कि कोशिका प्रत्येक जीवधारी की संरचनात्मक एक क्रियात्मक इकाई है, ठीक है। अब यहाँ पे आपसे लिखा है कि संरचना के आधार पर, अब थोड़ा सा कोशिका के बारे में बताया गया कि इसकी संरचना कैसी होती है। संरचना के आधार पर कोशिका जो ना एक झिल्ली से घिरी हुई होती है, उस झिल्ली, वो झिल्ली को हम कहते हैं सेमी पेरमेबल सेल मेम्ब्रेन्स, यानी कि अर्ध पारगम्य कोशिका कला, ठीक है। एक इस कोशिका कला से घिरी होती है और खुद कोशिका जो होता है एक केंद्रयुक्त कोशिका द्रव्य एक पिंड होता है। तो ये बात हो गई कोशिका के अर्थ की। सिंपल सी बात है, कोशिका क्या है, हमारे शरीर की संरचना की एक छोटी सी इकाई है। इन कोशिकाओं की संरचना से हमारे मसल्स का निर्माण होता है, मसल्स के बाद बॉडी की निर्माण होती है, पूरे शरीर का निर्माण होता है। कोशिका के अर्थ में इतना काफ़ी है। एक परिभाषा भी यहाँ पे दिया गया है, तो परिभाषा हम किसी विद्वान के द्वारा लेंगे। विद्वान की अगर हम लुवी और स्कैटविच की बात करें तो इन्होंने कहा था कि अर्ध पारगम्य झिल्ली से घिरी हुई जैविक जैविक क्रियाओं की ऐसी इकाई जो जीवित तंत्रों से मुक्त माध्यम से स्वप्रजनन कर सकती है, कोशिका ये सेल कहलाती है। ये एज it is definitions जो लुवी और सिकेविच ने दिया था वो एज it is definition है, तो हमें यहाँ पे थोड़ा सा इसको याद करना पड़ेगा। अगला प्रश्न आपसे पूछता है कि भोजन क्या है। देखो किताबों में कुछ भी लिख दे, ठीक है, हमें ऐसा नहीं कि एज it is लिखना है। अब भोजन क्या है, मैं भोजन की बात करूँ तो जिस प्रकार कोई भी गाड़ी चलती है या कोई इंजन चलता है, कोई भी मशीन चलती है, तो उसको चलाने के लिए एक फ्यूल, ईंधन का, ईंधन की आवश्यकता होती है। हमारी बॉडी, हमारे शरीर, हमें भी चलने के लिए एक भोजन, एक ईंधन की आवश्यकता होती है। तो ठीक है, ये हम समझ चुके हैं। अब किताबों में क्या लिखा है, किताबों में अलग आंसर भी लिख सकते हैं आप, अपना अलग आंसर लिख सकते हैं अपने शब्दों में। यहाँ पे लिखा है कि भोजन, भोजन वो ठोस अथवा तरल पदार्थ है। भोजन ठोस भी हो सकता है, तरल भी हो सकता है, जिसको कोई व्यक्ति ग्रहण करता है और जो शरीर में जाकर पाचन, शोषण तथा जयपाचन के पश्चात शरीर को ऊर्जा प्रदान करता है। ठीक है, तो भोजन एक प्रकार का पदार्थ है। अब ये द्रव भी हो सकता है, ठोस भी हो सकता है। सर इसे हम ग्रहण करते हैं, पाचन के बाद, स्वपाचन के बाद, जयपाचन के बाद ये हमें क्या करता है, ऊर्जा प्रदान करता है। ठीक है, ओके। वे समस्त पदार्थ जो शरीर में ग्रहण करने के बाद शरीर को ऊर्जा पैदा करते हैं और टूटे फूटे तंतुओं की मरम्मत करते हैं। इसका मतलब जब हम हमें भूख लग जाती है ना, तो हम अंदर से थोड़ा सा कमज़ोर फील करते हैं, तो उस चीज़ की मरम्मत करती है, उस ऊर्जा की पूर्ति करती है। आप ऐसे मत लिखिएगा टूटे फूटे, आप लिखिएगा जो हमारी ऊर्जा की पूर्ति करती है। ठीक है, तो शारीरिक क्रियाओं पर नियंत्रण बनाए रखते हैं तथा शरीर के लिए आवश्यक कंपाउंड बनाने योग्य बनाने में सहयोग करते हैं, भोजन कहलाते हैं। जो भी कंपाउंड, जो भी हमारी यौगिक रिक्वायरमेंट होती है उसको पूरे करने वाले पदार्थ क्या कहलाते हैं, भोजन कहलाते हैं। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे, पोषण क्या है बच्चों। पोषण की बात कर लेते हैं। देखिए टर्नर के अनुसार पोषण शरीर में होने वाली विभिन्न क्रियाओं का संगठन है, ठीक है, जिसके द्वारा जीवित प्राणी ऐसे पदार्थ ग्रहण तथा उपयोग करता है जो शरीर के विभिन्न कार्यों को नियंत्रण करता है, वृद्धि करता है और शरीर के टूट फूट की मरम्मत करता है। ये हमारा पोषण तत्व होता है जो हमारे शरीर के पोषण क्या होता है, हमारे शरीर के जो भी अगर कोई रिक्वायरमेंट है तो उसकी पूरी करते हैं। ठीक है, ये विभिन्न क्रियाओं का संगठन है। चलिए अब उसी के नीचे दिया है पोषण तत्व। पोषण तत्व क्या होता है, ठीक है, पोषण तत्व भोजन के अंतर्गत विद्यमान समस्त पौष्टिक तत्व जो शरीर को ऊर्जा उत्पन्न उत्पादन तथा शरीर के रोगों से रक्षा करने का कार्य करते हैं, पोषक तत्व कहलाते हैं। हम भोजन जो ग्रहण करते हैं उसमें कुछ पोषक तत्व होते हैं जो हमारे शरीर को ऊर्जा देते हैं और जो हमारे शरीर को ऊर्जा देते हैं और हमारे शरीर की रक्षा करते हैं, ठीक है। चलिए, संतुलित आहार, ये बहुत ही अच्छा प्रश्न है, संतुलित आहार, और बहुत साधारण सा प्रश्न है, मतलब आप समझते हैं इस चीज़ को। इसको कहते हैं बैलेंस डाइट। बैलेंस डाइट का मतलब क्या होता है? आप मान लीजिए कोई, कोई भी बच्चा खाना खा रहा है तो वो विटामिन ज़्यादा लिए जा रहा है, या फिर कार्बोहाइड्रेट, कोई बच्चा केवल आलू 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 खा रहा है, मतलब कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा ले रहा है, या फिर कोई बच्चा दाल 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 प्रोटीन ज़्यादा ले रहा है, तो ये उसको शरीर के लिए फ़ायदेमंद नहीं होता। एक बॉडी को कितने विटामिन चाहिए, कितने प्रोटीन चाहिए, कितने कार्बोहाइड्रेट चाहिए, कितना फैट चाहिए, इन सब का एक बैलेंस अगर कोई करके लेता है, वह आहार या फिर वह भोजन या वो खाना जो हर एक मामले में बैलेंस्ड हो, मतलब प्रॉपर आपको विटामिन्स भी मिले, प्रॉपर आपको कार्बोहाइड्रेट भी मिले, प्रॉपर आपको प्रोटीन भी मिले, प्रॉपर फैट मिले, बैलेंस मिले, तो इस प्रकार के आहार को हम बैलेंस डाइट कहते हैं, यानी कि संतुलित आहार कहते हैं। वह आहार जो शरीर की ऊर्जा की आवश्यकता, शरीर के निर्माण तत्वों की आवश्यकता, नियामक एवं सुरक्षात्मक तत्वों की आवश्यकता को पूर्ण करता है, संतुलित आहार करता है, ठीक है। जो भी यहाँ पर के नियामक, नियामक का मतलब जो भी स्टैंडर्ड हो, जो भी आपका अच्छी चीज़ें हो जो आपको लेना चाहिए, वो नियामक उसकी पूर्ति करता है ना, तो वो बैलेंस डाइट करता है। मतलब हर एक संतुलित आहार में हर एक हर एक चीज़ की मात्रा संतुलित में हो, ना कोई बहुत ज़्यादा हो जाए ना कोई बहुत कम हो जाए। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे, कार्बोहाइड्रेट। कार्बोहाइड्रेट आलू में बड़ा मिलता है, ठीक है। और हम इंडियन, पता है, हम हम इंडियन के खाने में ना मतलब कार्बोहाइड्रेट की मात्रा ज़्यादा होती है, जैसे रोटी में, चावल में, आलू में, इसमें कार्बोहाइड्रेट्स की मात्रा ज़्यादा होती है। चलिए देखिए, कार्बोहाइड्रेट प्राकृतिक, क्या लिखा है, कार्बोहाइड्रेट प्रत्येक प्रदत्त पोषक तत्व है, ठीक है। कार्बोहाइड्रेट पेड़ पौधों की हरी पत्तियों, डालियों के द्वारा निर्मित होता है। भारतीय आहार में कार्बोहाइड्रेट की मात्रा सबसे अधिक होती है। यहाँ के लोग 70 से 80 प्रतिशत ऊर्जा कार्बोहाइड्रेट युक्त भोज्य पदार्थ से ही ग्रहण करते हैं। मतलब हमारे जो भी भोज्य पदार्थ हैं तो 70 से 80 परसेंट उसमें कार्बोहाइड्रेट की मात्रा हम ज़्यादातर लेते हैं। अच्छा, ये देखिए, गेहूँ, चावल, बाजरा, ज्वार, मक्का और अन्य अनाज तथा शर्करा, गुड़ और आलू में कार्बोहाइड्रेट की मात्रा अधिक होती है। यहाँ से हम कार्बोहाइड्रेट प्राप्त करते हैं। अगला प्रश्न है कार्बोहाइड्रेट का रासायनिक सूत्र। दोस्तों ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, आप इस चीज़ को याद कर लीजिएगा। C six H twelve O six. अब इसमें क्या है, C carbon, H hydrogen, O oxygen को प्रेजेंट करता है। सी सिक्स एच बारह ओ ओ एट, ओ एट है, ओ सिक्स है, O six, okay, C six H बारह ओ सिक्स। कार्बोहाइड्रेट में कार्बन, ऑक्सीजन, हाइड्रोजन होते हैं। कार्बोहाइड्रेट की एक यूनिट में सिक्स कार्बन परमाणु, बस यही लिखा है, ठीक है। और हाइड्रोजन में छः ऑक्सीजन के, ओके, ऑक्सीजन, छः ऑक्सीजन परमाणु, बारह हाइड्रोजन और छः कार्बन की एक श्रृंखला होती है। इस प्रकार इसका सूत्र सिक्स बारह H H sorry C six H twelve O six, इसको हमें सिंपली से याद रखना है।
अब कार्बोहाइड्रेट की कार्य, अच्छा कार्बोहाइड्रेट क्या है, एक पोषक तत्व है, तो हमारे अंदर जाके सबसे पहले क्या करेगा, हमें ऊर्जा देगा। ये तो सिंपल सी बात है, चाहे प्रोटीन हो, चाहे विटामिन हो, चाहे कार्बोहाइड्रेट हो, ये सबसे पहले चीज़ तो ये है कि हमें एनर्जी देगा, ऊर्जा देगा। चलिए कार्बोहाइड्रेट की अगर हम कार्य की बात करें तो शरीर में कार्बोहाइड्रेट निम्नलिखित कार्य क्या है। कार्बोहाइड्रेट शरीर के लिए ऊर्जा उत्पन्न करता है, शरीर की में को कार्य करने के लिए शक्ति प्रदान करता है, और कार्बोहाइड्रेट प्रोटीन की भी बचत करता है, क्योंकि वह प्रोटीन पर पड़ने वाले ऊर्जा उत्पत्ति के बोझ को कम करता है। मतलब कार्बोहाइड्रेट आपको ऊर्जा की पूर्ति कर देता है तो प्रोटीन की मात्रा थोड़ी सी कम भी हो सकती है। वसा के ऑक्सीकरण के को सामान्य बनाने बनाए रखने में सहायता करता है और भोजन को स्वादिष्ट बनाता है तथा शरीर के तापक्रम को नियंत्रित करता है। दोस्तों ये बड़ा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, शरीर के तापक्रम को नियंत्रित रखता है। ओके चलिए नेक्स्ट प्रश्न है विटामिन। तो विटामिन क्या है बच्चों, इसके बारे में विटामिन एक प्रकार का रासायनिक तत्व है, ठीक है, ये एक रासायनिक तत्व है जो शरीर में बहुत कम मात्रा में पाए जाते हैं। यद्यपि विटामिन की मात्रा कम है फिर भी सामान्य कार्य अच्छे स्वास्थ्य के संरक्षण और शारीरिक विकास हेतु अत्यंत अनिवार्य है। हालांकि विटामिन की मात्रा कम होती है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट भी होता है। विटामिन कम हो जाए तो क्या होता है, हड्डियां कमजोर हो जाती हैं। चलिए अत्यंत अनिवार्य। भोज्य पदार्थ में विटामिन की पर्याप्त मात्रा नहीं होने से शरीर में कई रोगों के शिकारी हो जाती है। सही बात है भैया। स्वस्थ रहने के लिए केवल प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा की आवश्यकता नहीं पड़ती, बल्कि भोजन में विटामिन ही उपयुक्त तत्व अच्छी तरह शरीर उपयोगी होते हैं। विटामिन शरीर के अंतरिक्त, सिंपल सी बात है, विटामिन के बारे में लिखा गया है कि एक सिंपल कार्बनिक रासायनिक तत्व है, that's it, sorry एक रासायनिक तत्व है। ओके, अब विटामिन से फायदे होते हैं, एनर्जी मिलती है, ऊर्जा मिलती है, जरूरी होता है, ये सारी चीज़ें आपको अपने शब्दों में लिख लेना है, ठीक है। विटामिन के बारे में यहाँ पे जो किताब में लिखा है वो बस इतना ही लिखा है कि विटामिन एक प्रकार की क्या है, रासायनिक तत्व है, काम खत्म। ठीक है बच्चों, चलिए यहाँ से लिख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। खनिज तत्व, ये मिनरल्स की बात की जा रही है। मिनरल्स मतलब अब आपको लग रहा होगा कि हमारे बॉडी के अंदर हम केवल विटामिन और कार्बोहाइड्रेट ये सब लेते हैं। अगर मैं आपसे कहूँ कि आप आयरन खाते हैं तो आपने अक्सर कई बार सुना होगा कि आयरन की गोली, हाँ आयरन की गोली, कैल्शियम की गोली, मैग्नीशियम की गोली, तो हमें वो टैबलेट्स मिलते हैं, राइट। जैसे कैल्शियम, हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती हैं, ठंडियों में बहुत हड्डियों में दर्द होती है, तो कैल्शियम, ये सारे किसके अंतर्गत आते हैं, ये खनिज तत्वों के अंतर्गत आते हैं, मिनरल्स के अंतर्गत आते हैं। ठीक है। मानवीय शरीर को स्वस्थ रखने तथा उसकी वृद्धि एवं विकास हेतु प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, विटामिन, वसा, जल के साथ साथ खनिज तत्वों का होना भी आवश्यक माना जाता है। ठीक है बच्चों, चलिए मानव शरीर में लगभग 24 प्रकार के खनिज तत्व होते हैं, 24 types of minerals in our body. Oh my god.
हमारे शरीर का चार प्रतिशत भाग खनिज तत्व से ही निर्मित है। खनिज तत्व भोजन द्वारा हमारे शरीर में पहुंचते रहते हैं, रहना आवश्यक है। मानव शरीर में खनिज तत्व मुख्यतः कौन कौन से होते हैं? Calcium, phosphorus, potassium, sodium, magnesium, sulphur, chlorine, लोहा, मैग्स, लोहा मतलब आयरन की बात करिए, पालक में आयरन बड़ा मिलता है, ठीक है। इसीलिए जिनको ना स्टोन्स की प्रॉब्लम होती है, पथरी की, उनसे कहते हैं थोड़ा पालक से बचे, पालक और टमाटर में मैग्नीज, तांबा, जिंक, कोबाल्ट, आयोडीन आदि पाए जाते हैं। ये सारे खनिज तत्व हैं, मिनरल्स के अंतर्गत आते हैं। ओके, कुपोषण, अगला सवाल है कुपोषण, इसका क्या मतलब होता है? देखिए, जब हम अव्यवस्थित भोजन करते हैं किसी चीज़ को ना, मतलब या तो बहुत किसी को बेचारे को खाना नहीं मिल रहा है, कुपोषण के शिकार हो जाते हैं। अगर आप देखेंगे बहुत सारे ऐसे कंट्रीज़ हैं जहाँ पे प्रॉपर डाइट नहीं मिल पाता, उन्हें खाना नहीं मिल पाता, वो कैसे कैसे अपना गुजारा करते हैं, तो वो कुपोषण के शिकार हो जाते हैं। इसी के बारे में यहाँ पे बात की गई। कुपोषण का आश्रय अव्यवस्थित भोजन जो आवश्यकता से अधिक या आवश्यकता से कम पोषक तत्व लेने के कारण होता है, ठीक है। कुपोषण एक ऐसी विकृतिजन्य स्थिति है जो एक या उससे अधिक आवश्यक पोषक तत्वों की किसी अनुपात या पूर्ण रूप से कमी अथवा अधिक के कारण उत्पन्न होती है। मतलब कोई भी पोषक तत्व है, जैसे किसी बच्चे को दूध ही ना मिले ना, किसी बच्चे को दूध मिले, दूध इन सेंस आपको कैल्शियम से ना मिले, मतलब आप ऐसी कोई खाना नहीं खाते हैं जहाँ पे आपको कैसी, अब कोई भी किसी भी एक पोषक तत्व की पूर्ति नहीं होती है तो इंसान क्या होता है, कुपोषण हो जाता है। यही चीज़ बताया जा रहा है। या फिर किसी को बहुत ज़्यादा मिलने लगे, कोई बच्चा नमक बहुत ज़्यादा खाता है, नमक में आयोडीन होता है, कोई बच्चा नमक बहुत ज़्यादा खाता हो तो वो भी कुपोषण का शिकार हो सकता है। चलिए नेक्स्ट है, जो आवश्यक तत्वों से अधिक या आवश्यक तत्व से कम पोषाहार लेने से उसमें असंतुलन के कारण होता है। आवश्यक तत्व जो भी हमारे पोषक तत्व हैं उसका असंतुलन सेव, सेवन करने से, चाहे कम करिए या ज़्यादा करिए, तो हम कुपोषण के शिकार हो जाते हैं। बच्चों के समय खासतौर पे बहुत ध्यान दिया, देना पड़ता है। चलिए अगला प्रश्न है गृह विज्ञान की परिभाषा। तो होम साइंस की परिभाषा, आप सब होम साइंस के स्टूडेंट हैं, मैं मैं होम साइंस का स्टूडेंट नहीं हूँ, बट मुझे परिभाषा नहीं पता, आप सबको बहुत अच्छे से पता होगा। तो होम साइंस की परिभाषा, जैसे मैं मैं साइंस का स्टूडेंट हूँ, तो अगर मुझसे कोई साइंस का डेफिनेशन पूछे तो हमें हमें रटा रहता है कि सुव्यवस्थित, सुसंगठित, सुनिश्चित ज्ञान को हम विज्ञान कहते हैं। <laughs> चलिए आप गृह विज्ञान की बात करते हैं, गृह विज्ञान की परिभाषा। So doctor A H Richard के अनुसार इन्होंने क्या परिभाषा दिया, इन्होंने कहा कि गृह विज्ञान एक बहुआयामी विषय है। बहुआयामी मतलब मल्टी डायमेंशनल, ऐसा नहीं कि वो किसी एक क्षेत्र या किसी एक दिशा में काम करते हैं ना, इट्स मल्टी डायमेंशनल, बहुआयामी है, ठीक है। परिवार के आय व्यय मतलब आपके घर में कितनी आमदनी है, कितना खर्च है, भोजन की पोषकता कि आप भोजन में क्या चीज़, अच्छा अगर आप गृह विज्ञान के विद्यार्थी हैं तो ये आपकी जिम्मेदारी है कि आप अपने घर के भोजन का ख्याल रखें कि प्रॉपर डाइट लिया जा रहा है कि नहीं लिया जा रहा है, उसमें कैल्शियम्स है, कार्बोहाइड्रेट है, क्योंकि आप गृह विज्ञान मतलब आप घर के वैज्ञानिक बनने जा रहे हैं तो आप सबको संभालना पड़ेगा आपको, ठीक है। अगला है इसमें आय व्यय, अच्छा थोड़ा हिसाब भी करते रहिए अपने घर वालों से, ठीक है, कि आज कितनी सैलरी आई, कितना खर्चा होगा। कहिए कि मैं गृह विज्ञान की स्टूडेंट हूँ, गृह विज्ञान के स्टूडेंट हूँ, मेरी, मेरी, मेरी जिम्मेदारी है मैं करना। चलिए, तो गृह विज्ञान एक बहुआयामी विषय है। पारिवारिक आय व्यय, भोजन की पोषकता, स्वच्छता, स्वच्छता का ख्याल रखना भी आपकी जिम्मेदारी है, ये आपका डिपार्टमेंट है। कपड़ों की पर्याप्तता, कपड़ों की भी डिपार्टमेंट आपका ही है, ठीक है। घर की उचित संसाधनों में प्रबंध करता है गृह विज्ञान, ये क्षेत्र की बात की जाए। अब गृह विज्ञान एक पारिवारिक विज्ञान है जो छात्रों को सफलतापूर्वक पारिवारिक जीवन के लिए तैयार करता है और सामाजिक व आर्थिक समस्याओं को हल करने के सक्षम बनाता है। सामाजिक और आर्थिक समस्याओं को हल करने के लिए आपको सक्षम बनाता है। तो ये क्या है, आपका डिपार्टमेंट है, आपने अपने डिपार्टमेंट को समझ लिया। चलिए, आय व्यय की जिम्मेदारी आपकी, भोजन की पोषकता की जांच करना आपकी बात है, स्वच्छता का ख्याल आपको रखना है, कपड़ों की पर्याप्तता और घर की उचित संसाधनों का प्रबंधन, ये सब आपकी जिम्मेदारी है, आज से करना शुरू कर दीजिए। चलिए अगला प्रश्न है दोस्तों, खाद और तालमेल। खाद और तालमेल के बारे में देखते हैं। जब दो ऐसे खाद्य पदार्थ, अच्छा यहाँ पे खाद और तालमेल, खाद तालमेल का मतलब क्या होता है, आपने एक शब्द सुना होगा बाटी चोखा या फिर लिट्टी चोखा कहते हैं। आपने देखा बाटी चोखा मतलब ये बिल्कुल ऐसे लगता है ना जैसे कपल्स हो एक साथ आते हैं, जैसे दाल चावल, ठीक है, रोटी सब्जी, आ, और क्या होता है, सरसों की साग और किसी की सरसों की साग और किसी की सरसों की साग और मक्के की रोटी, ये क्या है, ये ये खाद्य तालमेल को दर्शाता है, ठीक है, जैसे दाल चावल, बाटी चोखा, रोटी सब्जी, तो इस प्रकार की जब चीज़ें आती हैं तो उसको हम खाद्य तालमेल कहते हैं। जब दो ऐसे खाद्य पदार्थ जिससे अलग अलग पोषक तत्व साथ खाए जाएं तो इसे खाद्य तालमेल या फूड सिंजरी कहते हैं, जैसे दाल और चावल, दाल और चावल, ये खाद्य तालमेल। वाह, गुड जॉब गृह विज्ञान के बच्चे, होम साइंस। ओके, अब बात करते हैं खमीरीकरण। खमीरीकरण का मतलब पता क्या है, यीस्ट का नाम सुना होगा आपने, जैसे दूध से दही बनना, ब्रेड बनना और बेकरी का कुछ काम होना, तो ये सारी चीज़ें खमीरीकरण के अंतर्गत आती है, यीस्ट के अंतर्गत आती है। खमीरीकरण एक जैविक रासायनिक क्रिया है, इसमें जटिल कार्बनिक यौगिक सूक्ष्म जीवों की सहायता से सरल कार्बनिक यौगिक में विघटित होते हैं। उफ, थोड़ा सा डिफिकल्ट, विघटित होना मतलब टूटता है। तो जो इसमें जटिल, जो जटिल कार्बनिक यौगिक हैं वो सूक्ष्म जीवों की सहायता से सरल विघटित हो जाते हैं, मतलब दूध से दही का बनना, ये खमीरीकरण के अंतर्गत आता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, ये है पंद्रहवां, गर्भ अवस्था। गर्भ अवस्था मतलब तो डेफिनेटली ये तो आप सबको पता है, जन्म से पहले की अवस्था को गर्भ अवस्था कहते हैं। जब बच्चा माँ के गर्भ में होता है तो जन्म से पहले की अवस्था को हम गर्भावस्था कहते हैं और जन्म के तुरंत बाद को शैशवावस्था कहते हैं, आगे आएगा इसमें। चलिए गर्भावस्था की बात करें तो जन्म से पूर्व की विकास की अवस्था गर्भधान से लेकर बालक के जन्म समय तक की अवस्था है गर्भावस्था। जब मतलब जन्म, जब गर्भ के धारण होती है तब से लेकर बच्चा जब तक जन्म लेता है तब तक की अवस्था, जन्म से पहले की अवस्था को गर्भावस्था कहते हैं। यह अवस्था सामान्यतः दस चंद्रमास अथवा नाइन कैलेंडर मास की होती है।
इस अवस्था में वंशानुक्रम का प्रभाव होता है। वंशानुक्रम का मतलब, क्योंकि बच्चा तो समाज से जुड़ा नहीं अभी, तो आपके वंशानुक्रम जैसे मान लीजिए आपके पूर्वजों की कैसे चीज़ें हैं, मम्मी जो खाएंगी या फिर पापा का जैसा स्वस्थ रहेगा, उस हिसाब से बच्चे का क्या होता है, अंदर परवरिश होती है। तो ये क्या है बच्चों, इसमें वंशानुक्रम का प्रभाव तय है, होता है। और लिंग निर्धारण होता है तथा बालकों की संख्या भी, तथा बालकों की संख्या भी तय होती है। चलिए, बालक बालिकाओं की मतलब लिंग निर्धारित होता है कि बच्चा लड़का होगा या लड़की होगी, ये इसका निर्धारण आपको गर्भावस्था में ही होता है। तो ये इसके बारे में बताया गया। अगला हम जिस पॉइंट की बात करते हैं, शैशवावस्था, मतलब जन्म से तुरंत बाद की, ठीक है, जन्म से दो, दो वर्ष तक, ठीक है, शैशवावस्था जन्म से दो सप्ताह के बाद से शुरू होने वाले दो वर्ष तक, जन्म के दो सप्ताह के बाद नहीं, जीरो से दो वर्ष माना जाता है, ठीक है, जन्म के दो सप्ताह के बाद से शुरू होती है, मतलब पंद्रह दिन के बाद, तो उसकी भी अवस्था जीरो होती है, मतलब जीरो से दो साल की अवस्था को शैशवावस्था कहते हैं। अब इसमें क्या होता है, इसमें ना बच्चा टोटली सेंसिटिव होता है, मतलब वो अपने खुद से कुछ नहीं कर सकता, ठीक है, वो माँ बाप पे डिपेंड करता है, मम्मी पापा भाई, इन सब की परवरिश करनी पड़ती है, ये दूसरों पर निर्भर करता है, ठीक है। तो जन्म से बालक को आत्मनिर्भरता की ओर ले जाने वाली यह अवस्था बालक के जीवन चक्र में महत्वपूर्ण स्थान रखती है। यहीं से उसके जीवन चक्र का महत्वपूर्ण आधार तय होता है और यहीं से वो बच्चा सीखता है। चलिए, तो जीरो से दो वर्ष शैशवावस्था। किशोरावस्था की बात करें, उफ, तूफान की अवस्था, टीन एज, टीन एज कहते हैं तूफान की अवस्था, किशोरावस्था। किशोरावस्था की अगर हम बात करें तो तेरह से अठारह साल, ठीक है, ये ना तूफान की अवस्था इसको कहा जाता है। किशोरावस्था तरफ परिपक्वता की ओर ले जाने वाली अवस्था। अच्छा, ये ना बहुत ही इंपॉर्टेंट एज होता है, यहीं से, यहीं से आपको पता चल जाता है कि वो बच्चा फ्यूचर में क्या करने वाला है। तेरह से अठारह वर्ष तक उसका दिमाग किस ओर जा रहा है, उसके इंटरेस्ट क्या है, उसका इंटरेस्ट फैशन में है, डांसिंग में है, पढ़ाई में है, पेंटिंग में है, स्विमिंग में है, खेल में है, कहाँ है उसकी रुचि, इन सारी चीज़ें यहाँ तक तय हो जाती हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट। और यहाँ पे मन, मन मतलब बहकता बहुत है यहाँ पे इंसान, कौन आप कभी कभी अपने घर वालों से लड़ाई झगड़ा और बहुत सारी चीज़ें होती हैं इसमें। तो ये अवस्था बड़े, इसको तूफान की अवस्था कहा गया, टीन एज की बात करें। किशोरावस्था तात्पर्य परिपक्वता की ओर ले जाने वाली अवस्था। शारीरिक, मानसिक, सामाजिक तथा संवेगात्मक परिपक्वता तक बालक किशोरावस्था के अंत तक पहुंच जाता है। किशोरावस्था के अंत तक आपको आपकी शारीरिक भी डेवलप हो जाता है कि आपकी हाइट का कितनी रहेगी, छोटे रहेंगे, बड़े रहेंगे, आपकी बॉडी कैसी रहेगी, ये सारी चीज़ें। और सामाजिक में मतलब आप सीख जाते हैं, इमोशनल आपको थोड़ा आपके अंदर आ जाता है। ओके, किशोरावस्था की ते, तेरह से अठारह वर्ष की अवस्था कहलाती है। इस अवस्था में काफ़ी शारीरिक परिवर्तन होते हैं।
अपने व्यक्तित्व, बाह्य प्रारूप, स्वतंत्रता, शिक्षा, व्यवसाय आदि के प्रति अधिक सचेत हो जाता है बच्चा, जो मैंने बात करी। अच्छा, विपरीत लिंग के बालक बालिकाओं के प्रति उनका रुझान, उनका स्वाभाविक व्यवहार है, स्वाभाविक व्यवहार है। ऑपोजिट जेंडर की तरफ अट्रैक्ट होना या फिर उनकी तरफ थोड़ा सा माइल होना, उनकी तरफ थोड़ा सा झुकाव होना, ये स्वाभाविक व्यवहार है। चलिए, किशोरावस्था एक संतुष्ट व खुश अवस्था है, मतलब बच्चे मज़े करते हैं किशोरावस्था में, टीनेज में, अठारह साल तक से। तो चलिए अब बात कर लेते हैं वृद्धावस्था, लगभग मेरी अवस्था, आपकी अवस्था, हम शायद वृद्धावस्था में पहुंच गए, नहीं मजाक कर रहा था। वृद्धावस्था की अवस्था देखो पचपन से साठ वर्ष यहाँ पे कही गई, पचपन से साठ साल, ठीक है। अभी तो हम यंग होंगे ना, इतने बूढ़े भी नहीं हुए। ओके, तो <laughs> वृद्धावस्था की बात कर लेते हैं। वृद्धावस्था से आज से व्यक्ति के कोषाणु का बनना रुक जाना है, मतलब अब वह व्यक्ति आगे और बच्चों को जन्म नहीं दे सकता, ये कहा जा रहा है। तथा शरीर में शेष कोषाणु पर निर्भर रहने से जिसे धीरे धीरे शरीर के अवयवों की कार्य कुशलता अथवा क्षमता में कमी आ जाती है। मतलब आप अब अब वैसे काम नहीं कर पाते हैं, वृद्ध हो गए ना, थोड़े से बूढ़े हो गए हैं। अब ऐसा नहीं कि फुटबॉल लेके दौड़े जा रहे हैं या फिर क्रिकेट में छक्के मार रहे हैं या फिर बॉक्सिंग कर रहे हैं, तो वो सारी चीज़ें नहीं होती। शरीर की क्षमताओं में और कुशलता में कमी आ जाती है। भारतवासियों में वृद्धावस्था सामान्यतः पचपन से साठ वर्ष की आयु में शुरू हो जाता है। वृद्ध व्यक्ति जो किसी रोग की अवस्था के शिकार हो गए हों और शारीरिक दृष्टि से अपंग हो हो गए हों अथवा सामाजिक एवं आर्थिक दृष्टि से कमजोर हो गए हों, उन्हें विशेष निर्देशन एवं सहायता की जरूरत पड़ती है। अब यहाँ पे वृद्धावस्था मतलब बुजुर्गी की हालत में एक विशेष निर्देशन और सहायता की ज़रूरत होती है, ठीक है। आ, को अगर मान लीजिए शारीरिक रूप से अगर वृद्ध हो गए हों, अगर कमज़ोर हैं, तो शारीरिक रूप से, आर्थिक रूप से भी, क्योंकि पचपन साठ साल की उम्र में बच्चा क्या कैसे कमाएगा, ठीक है। हाँ, हालांकि पहले इन्वेस्ट कर चुका वो तो अलग बात है। वॉरेन बफेट, राकेश झुनझुनवाला, ये लोग, सॉरी राकेश झुनझुनवाला तो अभी नहीं है, मगर हाँ इन लोगों ने अच्छा इन्वेस्टमेंट किया था तो इस एज तक एंजॉय कर रहे थे। तो क्या होता है कि एक आपको सहायता और निर्देशन की ज़रूरत होती है किसी भी चीज़ में कि ये करना सही होगा या ये करना गलत होगा, इस चीज़ की ज़रूरत पड़ती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आप बोर तो नहीं हो रहे, मैं उम्मीद कर रहा हूँ। कंटिन्यू करें इस चीज़ को, आप चलो कंटिन्यू करते हैं, ठीक है, देखते हैं और कहाँ तक होता है। I hope कि बोर नहीं हो रहे होंगे आप लोग। चलिए नेक्स्ट देखते हैं बच्चों। अगला प्रश्न है कि अंकु अंकुरीकरण। अंकुरीकरण तो बिल्कुल आसान है। जैसे मान लीजिए आप चने लेते हैं, चने को पानी में डालते हैं तो एक अंकुरीकरण होता है ना, उस बीज से नए पौधे निकलने शुरू हो जाते हैं, ठीक है। चलिए, तो कच्चा या पका कर खाने के लिए बीजों में छोटे-छोटे अंकुर निकलने की निकलने की प्रक्रिया को अंकुरण कहते हैं। खाने के लिए मतलब कोई जरूरी नहीं कि खाने के लिए, आप बोने से पहले भी, जैसे कि हमें अगर आलू बोना हो तो आलू रख देते हैं, उसके अंदर वो निकलने लगते हैं। इस क्रिया द्वारा किसी ऋतु के सलाद प्राप्त किए जा सकते हैं और अंकुरण की क्रिया में सबूत सॉरी साबुत अनाज और दालों की अंकुरित किया जाता है।
अंकुर, यहाँ देख लीजिए क्या अंकुरण उस क्रिया को कहते हैं जिसमें बीज एक पौधे में बदलने लगता है, राइट। चलिए, अंकुरण क्रिया मानव जीवन में अनिवार्य रूप से आवश्यकता है। खेती के दौरान अंकुरण के कारण ही खेत में चावल, दाल, गेहूं आदि फसलें पाई जाती हैं। तो यहाँ पे बहुत अच्छा लिखा है, क्या लिखा है, अंकुरण उस प्रक्रिया को कहते हैं जिसमें पौधे बीज क्या आता है, पौधे में बदलने लगता है, एक नया पौधा निकलने लगता है। चलिए अंकुरीकरण, अब अंकुरीकरण की बात क्या होगी, उसी प्रकरण के लाभ। अंकुरीकरण से भोज्य पदार्थ के पोषण मूल्य में वृद्धि हो जाती है। जो भी भोज्य पदार्थ के पोषण मूल्य उसमें वृद्धि हो जाती है। जैसे चना मान लीजिए आप नॉर्मल खा रहे हैं तो उसको भिगो दीजिए, अगर थोड़ा सा अंकुरण होता है उसके बाद खाइए तो ज़्यादा अच्छा होता है। ओके बच्चों, चलिए नेक्स्ट इसमें क्या करें, मेमोरी फुल हो गई बट नो इश्यूज। ओके, अंकुरीकरण में दालों में विटामिन सी और ई की मात्रा बढ़ जाती है। अब कुछ यहाँ पे नाम दिए जाए, जैसे नियासिन, फ्लोएड, थायमाइन, राइबोफ्लेविन तथा अन्य विटामिन बी समूह के विटामिन की मात्रा युक्त लौह लवण की मात्रा में वृद्धि हो जाती है। ठीक है, तो यहाँ पे इन चीज़ों को बताया गया। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, वनस्पति एवं सॉरी वनस्पति एवं जंतु कोशिकाओं में अंतर। वनस्पति एवं जंतु कोशिकाओं में अंतर लिखा है। ठीक है, मतलब वनस्पति की कोशिका और जंतु की कोशिकाओं में अंतर क्या होता है। पेड़ों में कोशिकाएं होती हैं और मनुष्य की कोशिका, उनमें अंतर पूछ रहा है। चलिए पहला है वनस्पति कोशिकाओं की झिल्ली के ऊपर सेल्यूलोज का आवरण होता है जिसे कोशिका भित्ति कहते हैं। और इसमें क्या कह रहा है, इसमें कोशिका भित्ति नहीं होती, कोशिका झिल्ली पतली झिल्ली के रूप में होती है। नेक्स्ट है कि कवक तथा जीवाणु, यहाँ पे क्या है, कवक तथा जीवाणु को छोड़कर हरे पौधों की कोशिकाओं में हरित लवण, रंगीन वर्णी लवण तथा अवर्णी लवण में पाए जाते हैं। ये थोड़ा सा टिपिकल वर्ड है, मुझे इतना समझ नहीं आ रहा है ये वर्ड क्या कहा जा रहा है। प्रा-, सॉरी, प्राणी कोशिकाओं में कवक अनुपस्थित होते हैं। ये बायोलॉजी वाले बहुत अच्छे समझ पाएंगे। ओके, एक प्रौढ़ पादप कोशिका में केंद्रीय रिक्तिका एवं अन्य रिक्तिकाएं पाई जाती हैं, जबकि प्राणी कोशिकाओं में जीव द्रव्य में सूक्ष्म रिक्तिकाएं पाई जाती हैं। सूक्ष्म रिक्तिका मतलब यहाँ पे शायद सूक्ष्म छोटे रिक्तिकाओं की बात की जा रही है। कोशिकाओं में हो सकता है कि यहाँ पे जो रिक्त होती है ना, स्थान होता है, वो यहाँ पे छोटी पाई जाती है इंसानों में। चलिए, कुछ सवालों एवं कवकों को छोड़कर तर्ककाय नहीं पाया जाता। तर्ककाय ये मुझे नहीं पता क्या होता है, जबकि प्राणी कोशिकाओं में पौधा एक तर्काय पाया जाता है। सीरियसली मुझे नहीं पता ये तर्काय जो वर्ड है मुझे समझ नहीं आ रहा है, मुझे मैं सर्च कर लूँगा इसके बाद, आप भी देख लेना इस प्रश्न को, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया की कोशिकाओं का बिजली घर क्यों? अच्छा हाँ, माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिकाओं का बिजली घर क्योंकि ना वहाँ पे ऊर्जा प्रदान होता है। माइटोकॉन्ड्रिया कोशिकाओं में एक स्थान होता है जहाँ पे ना ऊर्जा वहाँ से ऊर्जा बिजली घर इसलिए वहाँ की ऊर्जा पैदा करने के लिए वही इंपॉर्टेंस होता है, ठीक है। माइटोकॉन्ड्रिया ऊर्जा पैदा करने के मुख्य केंद्र होता है, राइट, मैंने कहा ना, इसलिए इन्हें क्या कहते हैं, बिजली घर कहते हैं। Okay, power house, power house होता है ये माइटोकॉन्ड्रिया। एक सेकेंड, तो माइटोकॉन्ड्रिया को ठीक है, ये ये यहाँ पे मेरे यहाँ बायो का स्टूडेंट है, ये बताएगा माइटोकॉन्ड्रिया किसे कहते हैं बता।
माइटोकॉन्ड्रिया सेल का पावर हाउस होता है जिसमें एटीपी का प्रोडक्शन होता है ग्लूकोज को तोड़ के उसे वाटर एंड एटीपी और कार्बन डाइऑक्साइड में बनाया जाता है।
एटीपी क्या होता है? एटीपी
एटीपी एडिनो ट्राइफॉस्फेट होता है।
हिंदी में बताओ।
हिंदी में कहाँ से बताएंगे?
क्या बोले क्या बोले? एडिनो
एडिनो ट्राइफॉस्फेट,
एडिनो ट्राइफॉस्फेट कोई रासायनिक नाम है। तो यहाँ पे सवाल, यहाँ पे प्रश्न ये दिया है कि माइटोकॉन्ड्रिया को माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिकाओं का बिजली घर क्यों कहा जाता है? क्यों कहा जाता है?
क्योंकि वहाँ एटीपी का प्रोडक्शन होता है इसलिए वहाँ उसको
हम्म क्योंकि वहाँ पे ऊर्जा पैदा करती है वहाँ पे। ठीक है, जाओ। ये बायो के स्टूडेंट हैं हमारे यहाँ, कुछ कर नहीं पाओगे बच्चे। बात करते हैं। ओके, सो माइटोकॉन्ड्रिया को हम इसलिए बिजली का घर कहते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं श्वसन, मतलब ब्रीथिंग की बात हो रही है। हम श्वसन, बाबा रामदेव, श्वसन है, ठीक है। श्वसन एक ऐसी शारीरिक प्रक्रिया है जिसके द्वारा जीवित जीव आसपास के वातावरण से ऑक्सीजन लेते हैं तथा कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। आ, यहाँ पे ना, ओके, फेफड़ों में हवा का प्रवेश व बाहर निकलना, हवा में रक्त के माध्यम से गैसों की अदला बदली, रक्त में गैसों का आना जाना, खून और ऊतकों के मध्य गैसों की अदला बदली ही श्वसन होता है। ठीक है, श्वसन मतलब हम सांस लेते हैं, हम ऑक्सीजन लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। अब फेफड़ों में हवा का क्या होता है, फेफड़ों में हवा जाती है, फिर हवा बाहर निकलती है। ठीक है, हवा और रक्त के माध्यम से गैसों की अदला बदली, ठीक है, रक्त में गैसों का आना जाना, ठीक है, खून और ऊतकों के मध्य गैसों की अदला बदली ही श्वसन की प्रक्रिया होती है, ये श्वसन कहते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं कि कोशिका द्रव मतलब साइटोप्लाज्म, साइटोप्लाज्म में पाए जाने वाले सात अंगों के नाम बताइए। पहले तो साइटोप्लाज्म क्या होता है, साइटोप्लाज्म क्या होता है?
साइटोप्लाज्म किसी भी सेल के अंदर का लिक्विड पार्ट होता है जिसमें सारे ऑर्गेनल्स एम्बेडेड होते हैं।
हम्म हम्म तो ये जो सेल्स आपका कोशिका है ना, इसके अंदर का कोई लिक्विड पार्ट है जिसको हम क्या कहते हैं, कोशिका द्रव कहते हैं हिंदी में, साइटोप्लाज्म कहते हैं। इसके सात अंग बताओ, सात अंग बताओ।
माइटोकॉन्ड्रिया, राइबोसोम्स, गोल्गी अपरेटस,
हाँ, माइटोकॉन्ड्रिया, राइबोसोम्स, हाँ, गोल्गी बॉडीज, हाँ, चल आगे।
rough endo endoplasmic reticulum, लाइसोसोम्स,
हम्म हाँ, रेटिकुलम, लाइसोसोम,
फिर सेंट्रोसोम, वैक्यूल्स।
सेंट्रोसोम्स और वैक्यूल्स, वैक्यूल्स। तो ये सात अंग है कोशिका द्रव में, मतलब जो हमारा सेल है उसके अंदर एक द्रव होता है, उसी के अंदर ये सात अंग पाए जाते हैं। ये क्या काम करते हैं सातों अंग?
सातों का अलग अलग वर्क होता है, अलग अलग वर्क।
अलग अलग वर्क होता है, पता नहीं, मैं बायोलॉजी का स्टूडेंट नहीं हूँ, ये हमारे यहाँ पर। ओके, राइबोसोम्स के कार्य बताइए, राइबोसोम्स के कार्य बताओ।
राइबोसोम्स का काम होता है प्रोटीन का फॉर्मेशन करना।
हम्म एग्जैक्टली, लड़का पढ़ा लिखा लग रहा है। प्रोटीन, प्रोटीन बनाना राइबोसोम का काम होता है। उत्तक, उत्तक किसे कहते हैं? तुम तो इंग्लिश वाले उत्तक पता भी नहीं होता। कोशिकाओं के समूह को उत्तक कहते हैं, you know, कोशिकाओं, the groups of cells,
Cells is called tissue.
tissues,
हाँ, टिश्यूज को उत्तक कहते हैं।
tissues, okay. उत्तक कोशिकाओं के ऐसे समूह होते हैं जो कोई विशेष कार्य करते हैं उसे सामूहिक तौर पर काम आते हैं। ओके, तो कोशिकाओं के समूह को द क्या कहते हैं? The group of the group of cells, इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं?
The group of cells. The group of cells is called tissue.
Tissue, टिश्यू Spelling,
हाँ हाँ, tissue. T I S S U E.
चलो ठीक है, गुड, अच्छे से पढ़ो। ये नेक्स्ट हमारा प्रश्न है प्रोटीन के कार्य। प्रोटीन के कार्य निम्नलिखित है। क्या होता है पता है तुमको कुछ?
प्रोटीन के कार्य।
हाँ,
हाँ, एंजाइम नहीं नहीं, हाँ हाँ, विधि का।
शरीर की वृद्धि एवं विकास करता है, शरीर की कोशिकाओं की कूट फूट की कूट फूट की मरम्मत करता है। जैसे कोशिकाओं में हमारे कुछ प्रॉब्लम्स हो, कट गई हो ना, तो इसकी मरम्मत करता है तथा नई कोशिकाओं का निर्माण करता है। ठीक है, ओके। विभिन्न प्रकार के एंजाइम्स और हार्मोन्स का निर्माण करता है, सही बताया थे। ओके, एंटीबॉडीज का निर्माण करता है जिससे शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता है, मतलब क्या डीएनए?
एंटीबॉडीज होती हैं जो कि हमारी बॉडी बनाती है किसी भी माइक्रो माइक्रोब से लड़ने के लिए।
हाँ, तो क्या एनडीए होता है, सॉरी डीएनए होता है ना?
डीएनए नहीं होता है ये, बॉडी खुद को प्रोटेक्ट करने के लिए डब्ल्यूबीसीज बनाती है।
हाँ, W B C, W B C, हाँ, वाइट ब्लड कार्बोसेल्स।
W B Cs उनका
हाँ, मैं साइंस का, मैं मैथ का स्टूडेंट हूँ, ये बायो का स्टूडेंट है, नो, सो इसीलिए चल रहा है। हाँ, चलो नेक्स्ट हम देखते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है शरीर में पानी के कार्य, the work the the work of water. क्या कहते हैं? शरीर में विभिन्न अंगों व द्रव द्रवों की रचना में भाग लेता है, मतलब बॉडी में जो भी लिक्विड की रिक्वायरमेंट होती है वो काम करता है पानी। पानी के अच्छे घोलक के रूप में कार्य करता है। अच्छा घोलक भी होता है ना, शरबत बना लेते हैं अपन। शरीर में ताप नियंत्रक, टेम्परेचर मेंटेन करता है, तब ताप नियंत्रक। पानी शरीर के पोषक तत्वों को एक स्थान से दूसरे, जो भी पोषक तत्व होते हैं ना, उसको एक बॉडी से लेकर पूरा वो करता है, फ्लो करता है।
ट्रांसफर
संधि और आंतरिक अंगों के लिए स्नेहक का कार्य करता है। संधियों और आंतरिक अंगों के लिए स्नेहक, स्नेहक मतलब पता नहीं, स्नेहक का मतलब शायद कुछ लुब्रिकेंट टाइप का होगा, पता नहीं। ये क्या है? मेरा मेरास्मस क्या होता है? मेरास्मस क्या है? मेरास्मस तुमको कुछ पता है?
नो।
मेरास्मस क्या है? मेरास्मस प्रोटीन कैलोरी की कमी से होने वाली कुपोषण, अच्छा कोई बीमारी है।
हाँ, बीमारी है।
मेरास्मस ग्रीक शब्द का, बैटरी वो मेरा स्पेस कम पड़ रहा है। तो ये क्या है? प्रोटीन से, प्रोटीन की कमी से होने वाली कोई बीमारी है, ठीक है। मेरास्मस ग्रीक भाषा का शब्द है जिसका तात्पर्य है व्यर्थ करना। एक वर्ष के बच्चे अधिकांशतः इस बीमारी से पीड़ित होते हैं। आ, इसमें मुख्य रूप से वृद्धि रुक जाती है, मांसपेशियां कमजोर हो जाती हैं और बच्चा हड्डियों की ढांच ढांचा मात्रा रह जाता है। मतलब मेरास्मस वो है ना, एक बीमारी है जो कि प्रोटीन की कमी की वजह से होता है। इसमें ये अधिकांश बच्चों के बच्चों का होता है और इसमें वृद्धि रुक जाती है और केवल ना हड्डी का ढांचा, गाँव भर के चाचा हड्डी के ढांचा, तो ये वाली बीमारी हो जाती है। तो दोस्तों इस वीडियो को यहीं ख़त्म करेंगे, रहने देते हैं क्योंकि वीडियो लंबी हो जाती है तो फिर इसको अपलोड करने में प्रॉब्लम होगा। और थोड़ा आप भी थोड़ा रिफ्रेश हो आइए, घूम उम आइए।
अगले वीडियो में जो रिमेनिंग आपके सेक्शन ए के क्वेश्चन है गृह विज्ञान के, होम साइंस के, उसको हम देख लेंगे। फिर आपको सेक्शन बी और सेक्शन सी में चलेंगे और चलेंगे आपके दूसरे सब्जेक्ट्स में भी। तो कमेंट में बताइए कि अगला कौन सा सब्जेक्ट देखना है, उस सब्जेक्ट्स पे भी मैं, मुझे खुद भी पढ़ना पड़ता है, तो उसको पढ़ के फिर अपन उस पर डिस्कस करेंगे। सो, इस वीडियो में इतना ही फिलहाल। कैसा लगा आपको वीडियो कमेंट में अपनी राय जरूर दें, वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को और जुड़िए साथ, और लोगों को जोड़िए, शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। वीडियो कैसी लगी? मुझे तो पर्सनली बड़ा मज़ा आया, आपको भी मज़ा आया होगा। अगर हाँ तो कमेंट में प्लीज़ कमेंट में बताना जरूर, कमेंट मुझे अच्छा लगता है आपके कमेंट पढ़ के। तो इस वीडियो में इतना ही। सब बखैर, शुभ रात्रि, गुड नाइट एवरीवन, जय हिंद और जय भारत।